हेलो दोस्त, rrc chennai में result फिर से रिवाइज आया है। हालांकि उसमें कैंडिडेट का चेंज नहीं है, बस चेंज है तो रजिस्ट्रेशन नंबर से रोल नंबर चेंज है, और चेंज है तो कम्युनिटी वाइज result चेंज है, merit wise result चेंज है, यूआर की अलग, OBC की अलग, हर कम्युनिटी के अलग अलग rrc chennai southern railway का। तो लोगों का डिमांड था कि यहाँ बहुत सारी इशू है। अब उसके बाद result जब जारी हो गया है तो देखेंगे कि OBC का क्या कंडीशन है। हालांकि यहाँ पे सीसी और PWD मिला के 1500 कुछ कैंडिडेट क्वालिफाई थे, दोनों का डाटा आ गया है। तो ये डाटा तो मैंने पहले निकाल लिया था चेन्नई में कि कितने कैंडिडेट क्वालिफाई हैं सीसी और PWD का। यहाँ कलर से मैंने पता कर लिया था कि कैंडिडेट जो पीटी क्वालिफाई नहीं है वो सीसीए और PWD का है, और ये 25 पेज 30 पेज का है पीडीएफ। इसमें से ऊपर वाले जो कैंडिडेट है बिना कलर वाले हैं ये सारे सीसीए और PWD से रिलेटेड थे, रजिस्ट्रेशन नंबर से ही मिल गया था, लेकिन रोल नंबर नहीं था या मेरिट नहीं दिया हुआ था। तो उस मेरिट को आज दिया है। तो ये वेबसाइट पे आप जाएंगे तो वेबसाइट पे अभी अभी आपको दिख जाएगा यहाँ पे community wise list of DB and medical. पहले केवल ऐसे ही शेड्यूल में दिया हुआ था, शेड्यूल में रोल नंबर था, जिससे किसी को नहीं पता हो रहा था कि कौन से कैंडिडेट किस कम्युनिटी के हैं और किसका मेरिट यूआर में बना है या OBC में या अपनी ईडब्ल्यूएस में, जिसमें जिसमें बना है। यहाँ पे जो ये लिस्ट जारी हुआ है, लिस्ट आप देख लीजिएगा, पूरा 41 पेज का लिस्ट है। इसमें पहला लाइन लिखा हुआ है please note, no result change है। जो 17/2 को result आया था उसमें कोई result चेंज नहीं है। केवल इसमें क्या किया गया है तो दिखा गया गया है कि इसमें कैंडिडेट को जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन railway examination को किया गया है वो वेबसाइट पे अपडेट किया गया है। और लास्ट में तीसरा है candidate roll number display and community wise result publish roll number wise, यानी रोल नंबर वाइज आपको हो गया। पहले जो लोगों के डिमांड था कि पता नहीं चल रहा है कौन सा है, मेरिट भी जैसे कि अभी तक हाजीपुर आ चुका है, E C R south central railway आ, ये आ चुका है आपका, डब्ल्यू एस सी आर आ चुका है, सी आर आ चुका है, नॉर्दर्न Railway का आ चुका है मेरिट बाई आपका। एक और कौन सा आरआरसी का आया है आपका, साउथ ईस्टर्न Railway का मेरिट बाई आ गया है, और कोलकाता का ई आर का मेरिट बाई आ गया है। तो ये सारा डिटेल आपको देख सकता है कि इतने सारे का डिटेल आपको मेरिट बाई है, जिससे आपको डाटा दिख जाएगा कि कौन से कैंडिडेट किस कम्युनिटी में क्वालिफाई है। यानी 6 आरआरसी आपके पास सामने है, लेकिन अभी भी डब्ल्यू आर की result में नहीं आया है। और बाकी और जैसे जैसे देखते हैं कि कौन से कौन से आरआरसी आएगा। हालांकि कल ही वीडियो बना के मैंने आपसे बात कर लिया था कि अब Railway तैयार हो गया है। मैं दिखा दूँ थोड़ा सा थंबनेल, वीडियो देख सकते हैं आप चैनल पे जाके कि इस Railway तैयार हो गया है कि सबको अब देगा, यानी सभी rrc merit वाइज अब result देगा। ये इंटरनल खबर था, मैंने आपको कल बता दिया था कि ऑल आरआरसी अब देंगे, हाजीपुर, जबलपुर, न्यू दिल्ली और कल नॉर्दर्न Railway का आया था, अब कोलकाता का भी आ गया आपका, और अब चेन्नई का भी आ गया। तो उम्मीद है आपको सबका ऐसा ही मिलेगा। तो अब यहाँ पे देखिए, इसमें अब हमें देखना क्या है, दो तीन चीज़ें देखना है। पहले तो यहाँ पे वैकेंसी कितनी थी, तो वैकेंसी आप जानेंगे तो यहाँ पे संतानवे सौ पंचानवे सौ seventy nine nine thousand five hundred seventy nine था। उसमें से सी सी और PWD पंद्रह सौ आठ थे। ये अभी भी देखेंगे तो मिल जाएगा। आठ हज़ार इकहत्तर कैंडिडेट एक सर्विसमैन और नॉर्मल के लिए था। उसमें से पीटी क्वालिफाई कैंडिडेट तेरह हज़ार आठ सौ तिरासी थे। उनके बाद जब result आया था तो हमें नहीं पता चला था कि इस कम्युनिटी के कितने हैं, लेकिन कटअप जो बढ़ी थी उसमें एसी का एसटी का कटअप सबसे ज़्यादा ग्यारह पॉइंट तेरह बढ़ा था यहाँ पे। बाकी कम्युनिटी का कटअप और आरआरसी के मुकाबले सही था। हालाँकि एससी का ग्यारह बढ़ने के बाद भी पचपन था, यानी उसी रेंज में था जो बाकी आरआरसी का है, लेकिन यहाँ तैंतालीस से पचपन हुआ था, ये बहुत बड़ा मैटर था। अब यहाँ पे कम्युनिटी वाइज डाटा आ गया है, कल मैं इसको कंपाइल कर दूंगा, लेकिन अभी के डेट में आपको कम से कम ओवरव्यू बता दिया जाए कि कितने किस कम्युनिटी के कैंडिडेट हैं। तो इसके लिए दो तीन चीज़ें करना पड़ेगा हमें। एक मिनट, यहाँ से हमें सर्च, एक चीज़ सर्च यूज करना पड़ेगा और यहाँ का कोड डालना पड़ेगा अठारह इक्यानवे, और हम पूरे में सर्च कर लेते हैं। ये कोई नहीं है कि किस कम्युनिटी में क्वालि किस कैटेगरी में है कैंडिडेट, लेकिन कम्युनिटी ही मिल जाएगा मुझे। अठारह इक्यानवे इकतालीस है, सॉरी अठारह इकतालीस इक्यानवे, ये एक मिनट सर्च कर रहा है। देखिए <clears throat> total result है nine thousand four hundred ninety nine. उसमें से हम यहाँ पे अगर ले इक्यानवे ले नाइन्टी वन जो you are का कोड है, एक मिनट नाइन्टी वन ये आ जाएगा। करीब करीब you are में जो कैंडिडेट क्वालिफाई हैं वो 850 हैं। एक आध दो डाटा सर्चिंग के वजह से मिस बाई मिस्टेक का कुछ चेंज हो जाएगा। उसके बाद अगर ये 850 है तो 850 के अगेंस्ट वैकेंसी कितनी थी you are का, तो ध्यान दीजिएगा you are के लिए जो वैकेंसी थी वो तैंतालीस सौ तिरसठ था। इसमें सीसी और PWD दोनों है, यानी बाकी जो कैंडिडेट सीट गया वो कम्युनिटी से क्वालिफाई किए हैं you are में। You are के वो एक्चुअल कैंडिडेट आठ सौ तिरपन है। तो चलिए ये आठ सौ तिरपन के बाद दूसरे कम्युनिटी के हम देख लेते हैं। SC community से कितने सीट ले पाए, तो यहाँ पे देखेंगे बानवे, तो कह सकते हैं कि ये सत्रह सौ सात कैंडिडेट SC community के हैं। तो SC community का सत्रह सौ सात में देखेंगे तो यहाँ पोस्ट था तिरपन सौ पंद्रह सौ तेरह सौ तिरपन, तो सत्रह सौ संतावन या सत्रह सौ कितने हैं, सत्रह सौ सात। तो यहाँ से अगर देखेंगे सत्रह सौ सात आप लगा ले तो यहाँ से आपको दिखेगा सात हटा के इधर से तीन हटा दे तो सीधा सीधा दिखेगा तेरह दो पंद्रह होता है, पंद्रह दो सत्रह, चार चार में से यानी साढ़े तीन सौ के कैंडिडेट तीन सौ पचास संतावन या चौवन कैंडिडेट ऐसे हैं जो कम से कम यूआर में क्वालिफाई किए हैं एससी कम्युनिटी से। वो तो आप result में भी देख लेंगे, मेरिट में भी देखेंगे तो वो पता चलेगा, लेकिन ये कम से कम की बात मैं कर रहा हूँ, इससे ज़्यादा हो सकते हैं। उसके बाद आपका एससी के बाद एसटी कम्युनिटी का डालेंगे तो एसटी कम्युनिटी के निकालने के लिए हमें तिरानवे यूज करना पड़ेगा। तिरानवे यूज करेंगे तो एसटी कम्युनिटी के नौ सौ पैंसठ कैंडिडेट हैं लगभग, और नौ सौ पैंसठ के अगेंस्ट इनकी जो वैकेंसी थी सात सौ सतासी थी। तो नौ सौ पैंसठ है तो आप समझ सकते हैं कि नौ सौ पैंसठ में सात सौ सतासी यानी आठ सौ, एक सौ पैंसठ और तेरह यानी एक सौ अठहत्तर कैंडिडेट के आसपास कम से कम यूआर में क्वालिफाई है। इससे थोड़ा बहुत वेरिएशन हो सकता है, ये मैं लमसम बता रहा हूँ। उसके बाद OBC का सबसे मामला था कि OBC का यहाँ क्या हुआ, तो OBC में अगर टोटल टोटल देखें कम्युनिटी में तो सीसीए बहुत ले गए हैं OBC में, तो यहाँ पे पैंतालीस सौ थर्टी नाइन कैंडिडेट है, four five three nine, four five three nine vacancy इक्कीस सौ अठारह है, यानी फोर फाइव थ्री नाइन है यहाँ OBC कैंडिडेट, यानी इक्कीस दूने बयालीस और बयालीस सौ तीन पैंतालीस, यानी करीब करीब चौबीस सौ से लेके पच्चीस सौ कैंडिडेट यूआर में क्वालिफाई है। किनके, आपके OBC कम्युनिटी का। बाकी इनकी इक्कीस सौ अठारह में से सीसीए वाले भी ले गए होंगे अच्छा खासा पंद्रह सौ, और सीसी और PWD करीब करीब हज़ार के आसपास ले ही गए होंगे, क्योंकि डाटा यहाँ से दिख रहा था जब पीटी में बुलाया गया था कैंडिडेट को, उसी समय एक डाटा आई थी, उस डाटा से ये पता चल रहा था कि यहाँ पे जो पीटी में तीन गुना कॉल करना है तो तीन गुना में करते तो अट्ठाईस हज़ार, पाँच हज़ार कैंडिडेट को यहाँ पे अट्ठाईस हज़ार कॉल करते, लेकिन कुए थे तेईस हज़ार, यानी करीब करीब पाँच हज़ार के आसपास कैंडिडेट कम कॉल किए थे, यानी सीसीए पूरी के पूरे उस सीट के लिए कम हो रहे थे, तीन गुना में कम। तो ये हो गया। उसके बाद ला, लास्ट जो बचते हैं कम्युनिटी ईडब्ल्यूएस वाले कितने सीट पाए हैं, तो ईडब्ल्यूएस का देखेंगे तो चौदह सौ सैंतीस सीट पाए हैं, और चौदह सौ सैंतीस यहाँ से हम अगर घटा दें इनके पोस्ट में से, यहाँ से तो यहाँ से चौदह सौ सैंतीस घटा दें तो इनके टोटल पोस्ट नौ सौ अंठावन है और सैंतीस, यानी नौ छः नौ पाँच चौदह, यानी करीब करीब पाँच सौ से कम सीट लगभग ईडब्ल्यूएस वाले यूआर में गए। बाकी अब ये डाटा है। बाकी कम्युनिटी बाई मेरिट आप यहाँ से देख सकते हैं, कम्युनिटी बाई मेरिट यहाँ से आप डायरेक्ट देख सकते हैं। मैं सर्च को हटाता हूँ यहाँ से, तो सबसे पहले आपको मिलेगा यूआर की मेरिट। यूआर की मेरिट में जितने भी कैंडिडेट गए हैं उनका डिटेल है, और डिटेल जाने के बाद लास्ट पेज पे ये पे होगा एक टोटल कि यूआर में कितने गए लोग। एक मिनट आपको दिखा दूँ थोड़ा, एक मिनट थोड़ा, जितने कैंडिडेट अभी चौरानवे चल रहा है, चौरानवे चौरानवे पंचानवे आएगा ईडब्ल्यूएस का नाइन्टी फाइव, तो आपको डिटेल में दिख जाएगा टोटल कैंडिडेट हाँ पंचानवे आना शुरू हो गया और पंचानवे आने के बाद यू आर की मेरिट में चार हज़ार दो सौ सत्ताईस गया है और यू आर की टोटल वैकेंसी कितनी थी तो चार हज़ार दो सौ ये तीन सौ सड़सठ, यानी यहाँ करीब करीब एक सौ बीस सीट कम हुआ होगा। वो हो सकता है जनरली ये PWD के क्वालिफाई नहीं करते हैं तो उनकी वैकेंसी बैकलॉग में चली जाती है या सेकंड डीबी में इसको कंसीडर किया जाएगा। उसके बाद OBC मेरिट वाला देखेंगे। OBC का हमने ओवरऑल तो कैंडिडेट देख लिया, लेकिन OBC के मेरिट का बात करेंगे केवल, तो OBC के मेरिट में टोटल कैंडिडेट जो क्वालिफाई की है 1233, यहाँ से ध्यान देंगे 1233 से हमें एक डाटा मिल जाएगी कि 1233 OBC को सीट पाए हैं और इनकी वैकेंसी कितनी थी, तो यहाँ पे 2100, यहाँ पे तो 1233 का आप यहाँ पे अब घटा देंगे यहाँ से इस वाले में से, तो आपको दिख जाएगा करीब करीब 900 के आसपास CCA वाले और PWD candidate OBC में है, आउट ऑफ पंद्रह सौ तिरपन कैंडिडेट जो टोटल थे यहाँ पे, जो हमने बात कर रखा था CCA का कि CCA के 1500 कैंडिडेट है, CCA और PWD दोनों मिला के 1508, उसमें से करीब करीब 900 प्लस कैंडिडेट आपके OBC में है। उसके बाद अगर और बात करेंगे तो कम्युनिटी के बाद दूसरे कम्युनिटी का, SC community का, तो SC community का मैंने ओवरऑल तो आपको दिखा ही दिया था बात करके एक बार। और यहाँ पे जो SC community के आठ सौ छियानवे कैंडिडेट हैं अपने कम्युनिटी में, बाकी मेरिट में है। उसके बाद अगर यहाँ पे देखेंगे दूसरे का SC के बाद ST community वाले हैं तो छः सौ इक्यानवे अपने कम्युनिटी में, बाकी यूआर में। उसके बाद आपका वो भी EWS का मेरिट आ जाएगा, तो EWS के मेरिट में देखेंगे तो कैंडिडेट को लिया गया है EWS के मेरिट से, एक मिनट, 950। और EWS की टोटल वैकेंसी कितनी थी तो यहाँ पे देखिएगा EWS में प्योर सीट मिला है, यानी EWS में CC और PWD मिला के केवल आठ सीट ले पाए हैं, बाकी सीट इनको प्योर रूप से मिला है। उसी तरह अगर AC वाला आप देखना चाहेंगे, एक मिनट एक मिनट मैं यहाँ पे देख लूँ, EWS से पहले AC का था, हम्म AC में छः सौ इक्यानवे है और छः सौ इक्यानवे के अगेंस्ट कहें यहाँ से छः सौ इक्यानवे, तो यहाँ से घटाइएगा तो सात नौ नौ अठारह संतानवे कैंडिडेट ST community के लगभग PWD और CCA वाले हुए लगभग, और या कम result दिया होगा तो अलग बात है। उसके बाद आपका <clears throat> इसमें SC community में आठ सौ छियानवे है, तो SC community में आठ सौ छियानवे यहाँ से लगा देंगे तो SC community में आठ सौ छियानवे यहाँ से घटा देंगे तो ये नौ सौ मान लीजिए लगभग लगभग, तो यह नौ चार तेरह चार सौ पचास कैंडिडेट जो है वो उनसे क्वालिफाई किए हैं, यानी सीसीए और PWD से, और 900 OBC में नौ चार तेरह सौ हो गए, आठ कैंडिडेट यहाँ से, संतानवे यहाँ से चौदह सौ, और बाकी जो सौ के आसपास बच रहे हैं वो यूआर से क्वालिफाई किए हैं सीसीए और PWD में। यानी कुल मिला के कहें 450 एससी और OBC जो सब जगह हो रहा था वही लगभग लगभग चेन्नई में भी है। और ये हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन का इशू है, जिसके कारण से सीसीए अगर क्वालिफाई कर गए कितने, अगर ये सीसीए वाले अपने पोस्ट ले गए, उसी तरह अगर एक सर्विसमैन ले जाते और उसी तरह सारे सारे PWD ले जाते तो इस वैकेंसी में OBC को कुछ नहीं मिलने वाला था और एससी को कुछ नहीं मिलने वाला था, क्योंकि OBC का साढ़े सत्ताईस परसेंट आरक्षण है और SC community का पंद्रह परसेंट आरक्षण है और दोनों में मैक्सिमम है। लेकिन आपको ये भी पता है हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन में तीन रिजर्वेशन है। सी पहला तो CCA का है जो बीस परसेंट है, फिर एक सर्विसमैन का है वो भी बीस परसेंट है, और तीसरा आपका PWD का है वो भी चार परसेंट है, यानी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर्टी और यानी फोर्टी फाइव और फोर्टी फोर परसेंट आरक्षण है। और मैक्सिमम लोग सत्ताईस और पंद्रह वाले में है, तो सत्ताईस और पंद्रह को भी जोड़ेंगे तो ये करीब फोर्टी थ्री परसेंट ही होता है। अगर पूरे कैंडिडेट क्वालिफाई कर जाते हैं सीसीए और एक सर्विसमैन और PWD, तो OBC का आरक्षण खत्म, एससी का आरक्षण खत्म। इस ग्रुप डी की बात कर रहा हूँ, बाकी में नहीं। ग्रुप डी में ऐसा हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन के कारण ऐसा सारी चीज़ें हो रही है। Thank you, धन्यवाद।